Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे।
स्कूल खोलने के लिए जिलों में आज पहुंच जाएगी सरकारी गाइडलाइन। Jharkhand सरकार ने आज मंगलवार से सभी स्कूलों को खोलने का आदेश जारी कर दिया है। सत्रह जिलों में कक्षा एक से ऊपर तक के सभी स्कूल, कॉलेज, कोचिंग खोलने को कहा गया है। वहीं सात जिलों में अभी कक्षा एक से कक्षा नौ तक स्कूल नहीं खोलने की हिदायत दी गई है। ऐसा इसलिए कि यहाँ कोरोना संक्रमण की स्थिति में अभी सुधार नहीं आया है। इसमें Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, चतरा, देवघर, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा और बोकारो जिले शामिल हैं। बहरहाल सरकारी स्कूलों के संबंध में तो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने साफ कह दिया है कि शुक्रवार से सरकारी स्कूल खुल जाएंगे। इस बीच सभी स्कूल अपनी तैयारी कर ले। सरकारी स्कूलों को आज शाम तक आदेश भी भेज दिया जाएगा, लेकिन प्राइवेट स्कूल कब से खुलेंगे इसका निर्णय उन्हें खुद करना है। स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड की व्यवस्था अगले बजट में होगी। मुख्यमंत्री hemant Soren ने अगले बजट में स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड की व्यवस्था करने का निर्देश दिया है। साथ ही पौधा लगाने से लेकर सभी छोटे बड़े कार्यों में संबंधित फोटोग्राफ और जियो टैगिंग सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। उन्होंने अधिकारियों को छात्रावास निर्माण की जानकारी भी देने के लिए कहा। सीएम ने सोमवार को बैठक में विभागवार बजट के विरुद्ध खर्च राशि, योजना बजट के विरुद्ध निर्गत स्वीकृति आदेश और व्यय की समीक्षा की। मौके पर उनके अलावा सीएस सुखदेव सिंह, विकास आयुक्त अरुण कुमार सिंह मौजूद थे। Jharkhand में आठवीं से इंटर तक के विद्यार्थी आठ फरवरी तक जमा कर सकेंगे फार्म। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने कक्षा आठवीं से लेकर इंटरमीडिएट तक के पंजीयन व परीक्षा फॉर्म जमा करने को लेकर एक और अवसर विद्यार्थियों को दिया है। जैक ने इस संबंध में सोमवार को पत्र जारी कर दिया। इसके अनुसार कक्षा आठवीं के विद्यार्थी आठ फरवरी तक परीक्षा फॉर्म जमा कर सकते हैं। इतना ही नहीं, वर्ष 2022 की कक्षा नौवीं, ग्यारहवीं, मैट्रिक, इंटरमीडिएट की परीक्षार्थी विलंब शुल्क के साथ आठ फरवरी तक परीक्षा फॉर्म जमा कर सकेंगे। जैक ने कक्षा आठवीं से लेकर इंटरमीडिएट तक के विद्यार्थियों को रजिस्ट्रेशन व परीक्षा फॉर्म जमा करने के लिए एक और मौका दिया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की महिलाओं को सौगात। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आज देश का बजट पेश किया। इसमें महिला सशक्तिकरण पर जोर दिया गया। इसके तहत नारी शक्ति को बढ़ावा देने के लिए महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के लिए तीन नई योजनाएं लाई जाएगी। दो लाख आंगनबाड़ियों को विकसित किया जाएगा। वहीं महिलाओं एवं बच्चों को पोषण और स्वास्थ्य की सुविधाएं मिलेंगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन का आम बजट किसान, युवा, ट्रेन, जैविक खेती समेत अन्य पर फोकस था। इसमें महिला सशक्तिकरण पर भी जोर दिया गया। इसके तहत नारी शक्ति को बढ़ावा दिया जाएगा।
Jharkhand को वंदे भारत ट्रेन की सौगात। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने मंगलवार को बजट पेश किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि अगले तीन साल में 400 वंदे भारत ट्रेन चलेंगी। खेती में ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा, ऑर्गेनिक खेती पर जोर दिया जाएगा, वहीं रसायन मुक्त खेती को बढ़ावा देने का काम भी किया जाएगा। देश के इस आम बजट से Jharkhand के लोगों को भी काफ़ी उम्मीदें थी। आपको बता दें कि इससे पहले सोमवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 को लोकसभा के पटल पर रखा था। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि कोरोना काल में पढ़ाई का काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। एक क्लास एक टीवी चैनल को 12 से बढ़ाकर 200 टीवी चैनल करने का फैसला किया गया है। नौ साल पहले बनी थी सेंटर फॉर एक्सीलेंस योजनाएँ। Jharkhand के खिलाड़ी एक उम्र के बाद अपने राज्य में एक ऐसे सेंटर की तलाश में रहते हैं जहां उन्हें आगे की तैयारी का मौका मिले, लेकिन पिछले 21 साल में इन खिलाड़ियों को सिर्फ दो खेलों का ही सेंटर फॉर एक्सीलेंस मिल पाया। 2012 में खेल विभाग ने मेगा स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में नौ खेलों के सेंटर फॉर एक्सीलेंस खोलने की तैयारी की थी, लेकिन नौ साल बाद केवल हॉकी और तीरंदाजी के ही सेंटर फॉर एक्सीलेंस खुले। 2012 में स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ Jharkhand ने कुल नौ सेंटर फॉर एक्सीलेंस खोलने की तैयारी की थी। तीन फरवरी से Jharkhand में बारिश। राजस्थान से आने वाले विक्षोभ का असर Jharkhand में भी दिखेगा। इस कारण तीन से पाँच फरवरी तक राज्य के करीब करीब सभी हिस्सों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। पाँच फरवरी को कहीं कहीं हल्की बारिश होगी। इसके बाद विक्षोभ पूर्व की ओर चला जाएगा। छह फरवरी की सुबह कोहरा रहने का अनुमान है। इसके बाद मौसम साफ हो सकता है। मौसम विभाग की माने तो न्यूनतम तापमान में तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है। Jharkhand के उग्रवाद प्रभावित क्षेत्र के अंठावन सड़क और 26 पुल को मिली स्वीकृति। Jharkhand के अति उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों के लिए तीन सौ इकसठ किलोमीटर सड़क योजना और 26 पुल योजनाओं को स्वीकृति मिल गई है। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने सोमवार को इसकी स्वीकृति दे दी। इसके तहत अंठावन सड़कें बनेंगी। बैठक में केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के सचिव एन एन सिन्हा के साथ ही केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधिकारी और Jharkhand के ग्रामीण विकास सचिव मनीष रंजन, मुख्य अभियंता जेपी सिंह, अपर सचिव राम कुमार सिन्हा और अन्य अधिकारी शामिल थे। डायन बिसाही के शक में रिम्स की नर्स ने ले ली किराएदार की जान। डायन बिसाही के शक में रिम्स की नर्स ने परिवार के साथ मिलकर अपनी महिला किराएदार की हत्या कर दी है। मुख्य आरोपी नर्स सलोमी मिंज Ranchi के तुपुदाना में रहती है। हत्या के बाद शव को खूंटी थाना क्षेत्र के रेमता व पोटमगड़ा के बीच जंगल में फेंक दिया था। पुलिस ने हत्या के तीन दिन के अंदर मृतक की पहचान करते हुए पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर मामले का खुलासा कर दिया है।
बोकारो सिटी में फिर शुरू होगा सड़क मरम्मत का काम। चार फरवरी से सिटी सेंटर सेक्टर चार में सड़क मरम्मत का कार्य फिर से शुरू होगा। इसके लिए लेवलिंग सहित साफ सफाई का काम सोमवार से शुरू हुआ। जनवरी 22 के पहले सप्ताह में सड़क निर्माण कार्य में क्वालिटी अच्छी नहीं होने के कारण निर्माण कार्य बंद करा दिया गया था। इसके साथ ही सेक्टर नौ सहित जहां-जहां सड़क मरम्मती कार्य में लापरवाही बरती गई, वहां-वहां सड़क मरम्मती का कार्य फिर से कराया जाएगा। धनबाद में बड़ा हादसा, अवैध कोयला खनन के दौरान आठ से दस लोगों की दर्दनाक मौत। धनबाद के निरसा प्रखंड के ईसीएल मुगमा एरिया में कोयला खनन के दौरान बड़ा हादसा हो गया। दरअसल 20 फीट ऊपर की ऊंचाई से चालकर गिरने के कारण आठ से दस लोगों की मौत हो गई, जबकि दर्जन भर से ज़्यादा लोगों की इसमें दबने की आशंका व्यक्त की जा रही है। आनन फानन में कुछ लोगों को बाहर निकाला गया, जबकि कुछ घायलों का इलाज वहीं के निजी नर्सिंग होम में चल रहा है। कोडरमा में तेल टैंकर पलटने से मची अफरा तफरी। कोडरमा थाना क्षेत्र अंतर्गत रांची पटना मार्ग स्थित कोडरमा घाटी में आए दिन सड़क दुर्घटनाएं हो रही है। मंगलवार की सुबह एक छाई लदी हाईवा नवा माइल घाटी में अनियंत्रित होकर पलट गई। घटना में चालक बाल बाल बच गया है। जानकारी के अनुसार केटीपीएस बांझे डी प्लॉट से एसपोड़ लदी हाईवा बिहार जाने के क्रम में घाटी में अनियंत्रित होकर सड़क के बीचों बीच पलट जाने से रांची पटना मार्ग करीब तीन घंटे तक जाम रहा। Ranchi शहर में विश्व स्तरीय होगी सुविधाएँ। Ranchi स्मार्ट सिटी के प्लांट की नीलामी के लिए तीसरे चरण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इस चरण में शैक्षणिक व संस्थागत क्षेत्र के नौ प्लॉट, व्यावसायिक क्षेत्र के सोलह प्लॉट, सार्वजनिक व अर्ध सार्वजनिक क्षेत्र के दो प्लॉट और मिश्रित प्रयोग के चौदह प्लॉट शामिल हैं। तीसरे चरण के लिए निवेशक दो फरवरी से Ranchi स्मार्ट सिटी की वेबसाइट पर अपनी कंपनी का ऑनलाइन निबंधन करा सकते हैं। यह ऑनलाइन निबंधन चार मार्च तक चलेगा। अपर बाजार में दुकान हटाए जाने का विरोध प्रदर्शन। Ranchi नगर निगम द्वारा अपर बाजार में बरसों से चल रहे दुकानों को अवैध घोषित करके तोड़ने और सील करने के विरोध में मंगलवार को Ranchi के अपर बाजार स्थित गांधी चौक पर लगभग 2000 दुकानदार और कर्मचारी गांधी चौक और अंग्रेज गली में स्थित 150 दुकानों को बंद कर जोरदार प्रदर्शन कर रहे हैं। नगर निगम की इस कार्रवाई के विरोध में व्यापारी एवं कर्मचारी सुबह नौ बजे से ही बाजार में जुटने लगे थे। प्रदर्शन के दौरान गांधी चौक और रंगरेज गली में स्थित कपड़े, किराना सहित अन्य उत्पादों के दुकानों को बंद ही रखा गया। Jharkhand में एक करोड़ तक का ठेका अब स्थानीय लोगों को। Jharkhand सरकार की पहल पर केंद्रीय उपक्रमों में एक करोड़ रुपए तक के ठेके स्थानीय लोगों को ही देने का फैसला लिया गया। केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी के समक्ष मुख्यमंत्री hemant Soren ने यह मांग उठाई थी और अब मंत्री प्रहलाद जोशी की सहमति के बाद कोल कंपनी सीसीएल ने इसे Jharkhand में लागू भी कर दिया।
सीसीएल की ओर से जारी पत्र में मुख्यमंत्री hemant Soren और केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी के बीच बातचीत का हवाला भी है। पत्र में सीसीएल ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि कोयलरियों में एक करोड़ तक के कार्य स्थानीय लोगों और कमेटियों को आवंटित किए जाएंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.